संजय जादब जब पाटी में नहीं थे जब राजनीती में नहीं थे तो क्या थे संजय जादब बहुत आदमी कहते हैं कि संजय जादब एक समय में कंडिक्टरी क्या करते थे कहा जब 2000 में हम चुनाव लड़ने आए यही गोड़ा में लोग बोलने वाला था कि संजे जाद अब बहुत बड़ा आतंगबाद आ गया गरीब का बेटा लड़ाई लड़े गरीब का बेटा हक मांगे तो वो चोर हो गया करिमनल लोग अड़केत हो गया तो लालू जी ने म पूरे बिहार में जहां से टिकर देना है दीजिए हमको सिर्फ सेंबल चाहिए हम चुनाव जीत के आए हमको लगता है कि अठारा रात अठारा दीन हम कंटीनियू गाड़ी पे ही बिता दिये सिर्फ नहाते थे दही एगू पेड़ा खाते थे खाना भी नसीव नहीं होता चुकि खाना-काने मेरा दुगंटा समय बिज जाएगा उसमें रोड नहीं था पैदल जाना पड़ता था हर गवं हम पैदल जाते थे और लोगों में जो उससा था लाइट जलाके लेम जलाके लाल्टन जलाके लोग जो है रत रत भर एक गवं से दूसरे गवं दूसरे ग प्रिश्णूज आज हमारे साथ गुड़ा के पूर बिधायक संजे परसाद यादब जी हैं इनसे खास बात चीत आज करेंगे कि कौन है संजे यादब आखिर कहां से आए संजे यादब और संजे यादब जो हैं क्यूं अपने गरीब गुर्वा बयान के लिए जाने जाते ह क्या कुछ है इनसे आज हम बातचीत करेंगे पूरी बात बताएंगे इनकी पूरी जीवनी बताएंगे अब सीधे चलते हैं संजे यादब जी के पास और जानते हैं कि कौन है संजे यादब क्यूं लोग इनको पसंद करते हैं नमस्कार संजे यादब पहला सवाल सिंपल स सद्धाद जी रौणं का जो दिशाउन इदेश है जिस तरह से उन्होंने गरीब गुर्वा के लिए काम किया और जिस तरह गरीब गुर्वा को साहने का काम किया उसका एक सिस बनके हम लोगोंने 50 से काम करना शुरू किये compete और 90 से की पाटी अलग हुआ और हम लोग का सेंबूल लालटन छाप हुआ तो हम जिला के महासचीव के रूप में उसमें ज्वैंड बिहार था बिहार में हमकाम कर रहे थे बाका जिला से जिला के महासचीव थे उसमें भी तिन चार साल पास साल तक हमारे निता उस समय यूद के पूरे बिहार के परदेश अद्यक्ष तन्विर हसन होते थे और उन्होंने जो जबाब देही दिया वो जबाब देही को हम लोगोंने इमंदारी से निम्हाए और लडाई हरमेशा गरीब गुर्वा का लालू जी का दिसा निदेश जब भी उन्होंने कोई टास देता था तो उसको मजगूती से काम करने हम लोग काम करते थे उसी के चलते हमारा जो है हर जगा अपना बेश ख़़़ा हुआ कर्चकरता ख़़़ा हुआ और लालू जी के विचारधारा को मजगूती से लोगों को बीच बताने का काम लिए है संजय जादब जब पाटी में नहीं थे जब राजनीती में नहीं थे तो क्या थे संजय जादब किस जमीनी छेतर से उठकर आये हैं संजय देखिए जब गरीबों पर अत्याचार होता था और जब दबे कुछले लोगों को गरीब गुरुबा पिछरे दलित अदिवासी अलवसंकर खरीजन को जहां पर दवाने का काम करता था तो हम लोग लालू जादब जी के विचार धारे को मजगूती से वहां बताते थे और उस लड़ाई को लड़ते थे ताकि हमारे लोगों को हमारे गरीब लोगों को कोई उंगली ना दिखा सके उसको कोई डिमरलाईज ना कर पाए चाहे वो थाना रहे चाहे वो जिला के को को उसका हग दिलाने का काम करते थे चुकि जो बिचार धारा हम लोग के बीच था जो हमारा नेता का बिचार धारा था उसको हम लोगोंने मजगूती से काम करने का काम के उसी में लोग जानने लगा किने गरीबों की लडाई लड़ने वाला भी कोई है और दिन परते दिन हमा बहुत आदमी कहते हैं कि संजज आदब एक समय में कंडिक्टरी क्या करते थे मेहनत क्या करते थे बस परिचालन को अपने से चलाया करते थे और रंगबाज क्या कहें गरिश्पा नी दिखिए सच बात बोलने में लोगों को थोड़ा सा करवा लगता है लेकिन सच यही था कि संजज आदब ना कभी कोई कंडिक्टर थे ना कुछ थे हाँ इस्टेंड का लड़ाई होता था चुकि पहले किस लोगों के पास इस्टेंड था और किस तरह से गरीब गुरवा का सोशन करता था कैसे सवारी को तंग करता था किस तरह से सवारी के साथ दुरवभार करता थ वक्तार के साथ ओसकी परकार कोई दिककत नहीं हो उसको आने जाने इन वेğu सुभधा नहीं हो वो लडाइ हम लड़ते थे हर जग वैसे सब्हें करीख कर दिट का मनोबल करदी का का मूसका वर दोड़ा 1944-19 हमको जानने लगा अब उसके आल में अब कंडेक्टर काता है कि खलासी काता है कि डैवर काता है हम उस पर जाना नहीं चाहते हैं चुकि आगे बढ़ने वाले को लोग चोर कहेगा कभी कुछ कहेगा यहीं गोड़ा में कहा जब 2000 में चुनाव लड़ने आए यहीं गोड़ा में लोग बोलने वाला था कि संजेजाद अब बहुत बड़ा आतंगबाद आ गया ड़केत आ गया क्रिमिनल आ गया चोर आ गया अ चोर ड़केत की बात पर अगर आते हैं तो लोगों में एक संजेजादव के परती डर है क्यों डर है आखिर लोग विस्वास नहीं कर पाते हैं लोगों को यह लगता है कि चुनाव जीत कराएंगे तो संजेजादव तो मार पीठ हो गया यह होगा एक समूदाय को लेकर कि जादव समूदाय के लोगों का मन बढ़ेगा ऐसा लोगों में छबी क्यों है जहां आप बोले कि संजडव से लोगों को डर क्यों है हम आपको बता दें अगर संजेजादव को लोगों से खड़ा रहे, और हमने कहा कि खावरदार करें, तो हम लोग जो है गरीब का बेटा है कि मगर लूटने का काम कहोट आरख, तो हम तुम को छोड़ेंगे नहीं यह ताकत हमने दिया अप्वी सिपилось क्पोड़ने नहीं हम अपने लोगों को जिसको दवाने का काम करता था उसको मैंने एक बढ़ापा दिये कि तुम अपने हग के लिए कभी जुको मत ये तुम्हारा अधिकार है इसकी लडाई तुम लडो अब वैसे परिस्तेते मगर लोग काता है कि दवंग लोग या क्रिमनल लोग या बहुव करते थे यही लोगों को पसंद ने आ रहे इसी के दवाब में लोग जो है कि आने वाला समय में यह हावी नहोजा इसले कर वो लोग दवंग काने लगा दूस्परचार करने लगे निश्शित रूप से आप इसको बढ़ियां से जान रहे हैं गुड़ा ऐसा जगह के गरीब गुर्वा ने दवेकूछले लोगों ने कि नहीं हमारा ही पाजत करने वाला मेरा बेटा आया है और हम लोग अपने बेटा बत्दिजिंग भाई के साथ रहें गए कि na से मुलाकात हुई और कैसे आपको टिकट मिला इसका थोड़ा सा खिसा जाना जाएंगे ने दिखिए हम जब एक मडर केस में जेल में थे वो साजिस का सिकार हम हो गए थे जिस परिवार की हत्या हुआ वो परिवार भी हम लोग के बाप दादा ने उसको आगे बढ़ाया था और एक साजिस के तरद उसकी हत्या करा दिया फिर उसमें हम ही को मुदाले बना दिया हम जेल में थे फिर जेल से हम निकले चार साल हमको जेल में रहना पड़ा और सारे उसके परिवार ने जान गया कि संजे आदव को एक साजिस के तरद फसाया गया तो उस परिस्तिति में जब हम निकले बाहर तो लोगों में एक संदेश गिया, लोगों में एक मेसेज गिया, कि जो लोग आज उसके खिलाप लड़ता था, आज वही लोग उसका सिकार हो गया, तो निश्चित रूप से एक वुचाल लोगों में आया, गरीब गुरुआं में आया किने हमारे बेट को निर्दोज फसाया गया असंजोग से उसी समय जो है राज बटवारा हुआ लालु जी का एक बेलहर में रेली हुआ था और उस रेली में हम लोग काफी संख्या में बेलहर में अपना समर्तन दिये थे उस समय लालु जी ने कहा रहे वो लड़का कौन है जो इतना बड़ी स लालु जी ने मंच से ही बोला कुसको बोलाओ कहा है तो लालु जी ने बुलाया हमारा सरीर पूरा काप रहाता थर्थरा रहे थे बापरिबाप हम तना बड़ा नेता के पास कैसे जाए लेकिन उनका तो समय देखते थे कि बोली और सब चीज में क्या था उसके बाद वहां गए हम पैरेश्यू के परणाम कि थे अशिरवाद लिये लालु जी ने बोला एह बोलो क्या रहा है कीसे होगा कैसे गुरुआ मिलके सभी लोग जो है पटना को भरेंगे लालु जी को मजगूती से समर्थन करेंगे यह हम दो ही लाइन बोले उसके बाद फिर बोलने पाए उस समय हम लोगों पॉलिटिक से कुछ आभी मालूम नहीं था जूट बढ़ाय कर दें हम यह किये वो किये वो सब हम कर दिन है तो उसके बाद फिर पटना रेला रेली है और से एक देड़ साल के बाद जीला के महासिशीन बना दिए फिर Guamyle यह काम में उसमें चेया बहुत सारे संकटने आया बहुत सारा बात हुआ अभी एक दिन में तो सारा रावायन खत्म होने सकता है बहुत सारा मोर आया, बहुत लड़ाई लड़े, कितना बार रेला रेली हुआ, फिर भागलपूर में हमको गोली भी लगी, क्रिमिनल ने मारा, फिर वो क्रिमिनल लोग को भी पबलीक ने घेर के मारा, बने एक दिन कुछ ने कुछ कहानी होते गया, चुकि लड़ने वाला आ करेंगे, लेकिन कोई गुलामी कराना चाहेगा, कोई जबरदस्ती कुछ चिनना चाहेगा, मेरा हक और आधिकार लेना चाहेगा, तो हम इस चीज को बरदास नहीं कर सकते हैं, वो लड़ाई हम लड़ेंगे, आज भी देखते हैं, दल में राके भी लड़ते हैं, दल से बा पहली बार हमको लालू जी ने कहा था, कि तुमको पुलिया हर चुनाव लड़ना, और पुलिया हर से मेरा रातोत भी सदरा चीज बन गया था, और हम लोग भी पुलिया हर में चुकी, मेरी अबादी भी बहुत जादे था, हम लोग भी बेस बना के चलते हैं, कोई भी चाहरे रातोत मेरा सब त्यार हो गया था, लालू जी ने खुद बोला कि तुम, चुनाव पुलिया हर लो, लेकिन एक संजोग मिला, बस रंजन जादब जी का उससमें चलता था, उसमें प्रोफेसर लोग का वही चार्ज थे सारा सेंबूल तेंबूल उने की पास रता था लालू जी से बगर पूछे, वहाँ पे टिकर दूसरे आदमी को दे दिया, वो भी मेरा बड़ा भाई था, पनिवुसन यादम जी को टिकर दिया, फिर बहुत सारे बाते हो गई, मेरा रत उत बन गया था, हम भी थोड़ा कुरोस में आ गए, कि नहीं लणाना था, तो नही से भी हो, कहीं से टिकर लेकर आई है, अब कहीं से टिकर लालू जी से टिकर लेना इतना असान तो है नहीं, फिर भी हम लोग लड़ाई लड़े अपना, लड़ाई लड़ने के बाद, लालू जी ने बोला रहे, इसा करो, उसको बुलाओ, फिर डियम स्पी को फोन किये, फ इसको चकाय से लड़ा दो फिर बोला जर्मुंडी से लड़ा दो फिर उन्होंने का उसमें कुछ कॉंग्रेस के लोग भी लग गए कि ने इनको टिकर देने से हमारा सीट निकल जाएगा असानी से वो भी अपना लोगी बिरा दिया तो हम लोग तो सब चीज खेला जान रहे तो उसमें हम लोग जानते ने थे कि हमको टा लड़ना पड़ेगा अब उस सोचा कि यह अगर लड़ जाते हैं तो फिर मेरे लिए आसान सीट हो जाएगा यह सोचके वह भी मतलब लग गए अपने तरीका से उनका उस समय सादू जी से बहुत अच्छा संबन था लालु जी अपने रेसे all right it's not here तो हमको चुकी चुनाओ लड़ना था हमको उन्हें समझ में नहीं आ रहा हा हम सोच कि ने चलो नेताजी जहां से बोले हैं हमने कि हम को पुरे बिहार में जहांसे टिकर देना है दीजिये हमको सिर्फ सेम्बल चाहिए हम चुनाव जीत के एंग लालु जी ने फिर तुरश के फर्रत सेम्बल मिलेगा कब ले लेगा यह भी करना मुष्मिर सिंबल मिला तो हम भागे वहां से जोब्स पहों मेख कर रहा था तो फिर जो है हम लोग सेंबूल लेके निकले यहां पे सारे लोगों को मेसेज दिए उसने में टेलिफाउनिक सुब्दा था मुबाइल उबाइल का सुब्दा तो था नहीं तो यहां से काफी लोग भागलपूर गए और फिर हमको वहां से रिसीव किया हम लोग करीब 40-50 ग लाबाहर के लोगों को दे दिया यह सब भी बाते आई लेकिन दीरे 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 हम अपना बात ब्यवार से गोड़ात पकड़के जैसे भी हुआ लोगों के बीच जा जाके अपना संबर के जोड़ने का काम कि फिर चुनाव लड़े मजगुती से चुनाव लड़े लाज जी थे नकूल राइजी थे दनेंजे मातो जी थे कई लोग थे जो लालू जी के पर्ति आस्था विश्वास रखने वाले लोग थे यह लोग सारी अपनी जितनी भी ताकत थी सारे लोगों ने अपना जो है जोकरे का काम किया चुकि हमरे लिए तो नया था हम बहुत सारे लोगों ने अपनी ताकत लगाया हमको भी जितना उरजा देना था जितनी ताकत देना था लोगों के बीच दिये और हम भी मेहनत में कमी ने छोड़े हमको लगता है कि अठारा रात अठारा दिन हम कंटीनियू गाली पे ही बिता दिये सिर्फ नहाते थे दही एगु प्यड़ा खाते थे खाना भी नसीव नहीं होता था झ॑क खाना खाने मेरा दो गण्टा सभी जाएगा उसमें रोड नहीं था पैदल जाना पड़ता था हर गउ हम पैदल जाते थे और लोगों में जो उतसा था लाइड जलाके लेम जलाके लालतन जलाके लोग जो है रत्रत भर एक गउ से दूसरे गउ दूसरे गउ ad Bare जंसला चलता था तो हमको कहीं से ने लगता था कि हम चुनाव नहीं जीते ने अपने ऊपर पूरा फुली हमको पिस्वास था और फिर हम लोग चुनाव मझगूती से लड़े लड़ने के बाद जब उस दिन भोटिंग के दिन जब देख लिया चारो बगल से कि चुनाव बहुत प्रियास हुआ था कई क्रिमिनल पकड़ाया हतियार उतियार के साथ जहाज किताम पकड़ाया और जगह पकड़ाया हम लोगों ने उसका कोई भी जो पलानिंग चलता था उस पलानिंग को चलने ने दिया एक उसके भाई को पीछे हमारी गाली थी रजी सानंद के क्या था कि चुनाओ के दिन हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि एक भोट मेरा कोई लूट नहीं पाएगा जो आतंग था उसका उस आतंग को बंद कर दिये और जब साम में हम लोग बसंतराय चोग पर बैटे उसमें बसंतराय चोग भी बहुत छोटा था दो चारद पाज डुकान था जादे दुखान ब्लुकान भी नहीं था उसके बाद Ned्रीव बटकरा इंदर बिस्वास जीते में महूफ लेकिस लेकिन जो लोग लग राज चुका था ऊसको तो वो आपके लिए के लिए कुछ नहीं ह्तां कि वह काता था कि ने हम चुनाव लगता है हार गए उसके तो उसी गुस्षा में आके मेरा जिलाद्यक्ष को यहां गुड़्डा में बड़ी बुरा तरह से उलो ने मारा और जिस तरह से मारा था कि तो भगवान बचाया उसको और उलोगी इस फेरा में था चुकि उसमें डि करता को बड़ी संजम में रखें हम गोल हाथ पगड़के कि आप चुनाव काउंटिंग तक कुछ मत कीजिए कौंटिंग मत बोलिए कौंटिंग होने दीजिए जब आपके रिजल्ट हो जाएगा तो आपका मुतोर जबाब यहीं मिल जाएगा उसको और जब मेरा वाले रहते हैं अब पुराना घर है पुराना रिस्ता है हम उसको कैसे त्याग दे ठीक है पार्टी लेबल पर राजनितिक होती है लड़ता है भाई-भाई में होता है देखरें मा बेटा चुनाव लड़ जा रहा है तो जहां जो पार्टी का जो रहता है वह अपने पार्टी कितना फरक आया है देखे पहले चुनाओ पैसे पर नहीं होता था पैसा लेके भोट अर्भोट नहीं देता था लेकिन यह बीजेपी वाला जब से मोदी जी आये साथ-आठ साल-दस साल से जो इनका प्रकृरिया चल गया यह पैसा पर भोट लेता है भोट को खरी नहीं लिए लेकिन जिस तरह से आम लोगों से पूछ सकते हैं पब्लिक से पूछ सकते हैं या जो लोग भोट दिया वो लोग भी कहता है कि हजार पासो लेके तो भोट दे दिये लेकिन अभी पस्ता रहे हैं तो आप लिए तो पस्ता रहे हैं हम तो दिये ही नहीं तो पस् tą इसा लेना बंद कर दुए तभी आप विकास कर सकते हैं मेरे रीजं़ में a. घर nurture hai dua तो अभी काम तो हुई ने राजव इस पर क्या हम बात करें क्रोना में जो पून्तिरी जी ने काम किया है यह तारीफ है कि लोगों को घर तक पूचाना लोगों को फिलें से ट्रें से जैसे भी बस से ला करके उसके घर तक पूचाया उसको नाज दिया उसको दवाई दिया खाना दिया इस समय में जो चाहिए पहले जान retirement याद आज अपने आपको कहाँ खाड़ा है हम तो कहें कि हम कल भीखाली थे आज भीखाली है लेकिन जनता के बीच खड़े हैं जनता की समस्या है जहां जनता का कुछ काम रहता है जहां कोई मुसीबत आता है जहां साधी भिया हो कोई तरह का फंसन हो किरतन ओ बजन हो फ़ल ना हो जिस तरह की छोटा से छोटा कार्श करम हो हम जनता के बीच आते हैं हम खुशाल पाते हैं अपने आपको आज भी हमारा जनता हमीं को विधायक मानता है तो हम कहीं से थोड़े बूशते हैं कि हम हारे हुए विधायक हैं कि जीते हुए विधायक हैं हम कल जैसे ते होई से आज भी है कहीं लोगों का यह भी काना है कि संजय आदब जो है चुनाओ के समय में ही अपने छत्रों में दिखते हैं और उसके बाद जो है या हार हो या जीत हो फिर वो गोड़ा छोड़ देते हैं यह तो मेडिया वाले के माध्यम से ही हम लोग जानते हैं और हम समझते हैं कि हम जितना छेतर में रहते हैं वो पूरे देश में कोई अमेले उतना छेतर में ने रहता होगा और हर मोसीबत में हर स अबहार दोनों में कौुण सांवी और से अपनी बाइप क्यों करें अगर जनता में नहीं रहते तो कहां हम जो है 32,000 बोटे लाय से तर्यजर बोट, PayPal फिर अगर हम पब्लिक में नहीं रते जनता हम ने रते क्यों चाहता हमको तो कभी भोट मेरा घटा या नहीं एक से एक दिगज ने ता लोग यहां लड़ा हाँ इस बार जो आपकी हार हुई क्या कारण मनते हैं जब आप सोचते हैं आकलन करते हैं तो क्या लगता है क्यों हार इस बार की हार हमारी हार नहीं है न गोड़ा की जनता की हार है इस बार की हार यहां के परसासन के द्वारा मुझे हराया गया जो आम लोग जानते हैं जहां हमको हारना था हम भी मानते हैं जहां हमको हारना था वहां से हम जीत करके निकले सारे चार हज्जार बोड से हम पथ निश्चित रूफ से परसासन के लोगों ने मुझे चुनोहराया उसमें बहुत सारी गैम हुआ जो मास्टर का टीचर का सिपाही लोग का भूट पड़ा आप जानते हैं सिपाही लोग किसको भूट देता है मास्टर लोग किसको बूट जुट तो उस समें कॉंटिंग होल में आना ये भी समस्य परी था तीन आदमी उसमें साजिस के तहट था और बहुत सारा गेम हुआ अब क्या कहें अब किस पर छिटा कसी करें जो चीज गुजर गई उस पर बात करना हां लेकिन सतर कर दिया आने वाला समय में वो सारे बिंदू पर भी ध्यान द पकड़ा रहे हैं में सार्य का इतना मंल है जंड़ा हुआ सब फ가지ills लगा कोई प्तादीकारी सं लिया कीश त्यारीए किस तरह की रन नितिया बना देखे त्यारी अभी तो गडबंदन की सरकार चल रही है और जिस तरह से गडबंदन की सरकार चल रही है अब आगे हमारा नेता भी अभी बाहर आ गया है उनका क्या दिशानिदेश होता है आगे कि क्या लक्ष हम लोग का रहेगा कैसे हम लोग त तो वो पलानिंग हम लोग का चल रहा है अभी बीच में मदूपूर चुनाओं में हमारे बावी मुक्मंतरी तेश्वी यादव जी आये थे उन्हों उनसे सकासाथ भी हमारा बहुत सारा बारता हुआ हम जारकन के विशे में बहुत सारी बातें उनको बताया और चुकि यहाँ पाटी हम लोग का बहुत मजगूत है और निश्चित रूप से अगर हमारा नेता ध्यान देगा तो हम यहाँ मजगूती से उभर सकते हैं और मजगूती से काम कर सकते हैं आज भी लोगों को लालु जादव के प्रती विश्वास है अस्ता है और उन पर भरोसा रखता है कि वह आदमी बदलाओ नहीं है वह आदमी टिकाओ है उसको कोई खरीद नहीं सकता है इसले करके उन पर अस्ता और विश्वास है और आज भी लोग उनको चाहते हैं 25 राष्टे जंता दल अस्थापना दिवस आज के दिन क्या कहेंगे आम जंता को देखे आज के दिन हमारे नेता अधरने लालु जादर जी ने संदेश दे चुका उनसे बड़ा नेता हमाई ने और हमारे नेता जबने रहता तर हम लोग का बात सुनता है लो तो हमारा नेता आज भी उतना पोपलर है, हमारे नेता के परती इतना लोगों में विश्वास है, आज आप देखे होंगे कि अस्थापना दिवस में, बेगर कहे, दो दिन में लोगों को खली सूचना गया, अकिस्तर से जन सलाव आया, तो इससे साब जाईर है, कि संदेश क् संदेश दे दिया, कि हम आपके साथ हैं, राष्टी जनता दल के साथ हैं, लालू यादब के साथ हैं, संजय यादब के साथ, यह संदेश दे दिया, तो देखां आपने हमारे साथ गोडा के पूरविधायक संजय परसाद्य अदब in जी थे, और उन्होंने बड़ी ही एkładा के कि पहिसे ल Ț şeyजा को अस है नहीं से का cena का जा का autocon